किया आप अभी तक वेट करों कि Xiaomi Redmi 5 Plus कब लॉंच होगा इंडिया में और आप उसे जल से जल पर्चेस करोगे तो मैं आपको बता दू कि वो इंडिया में लॉंच होगा आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप Redmi 5 Plus को ओडर करोगे इंडिया में and I will also do a quick unboxing and detailed in-depth review of this Xiaomi Redmi 5 Plus so keep watching this video till end and I will explain you everything and without any delay let's get into this video यहाँ पर मैं भी करने वाला Redmi 5 Plus का unboxing अगर आपको दिखना हो Redmi 5 का unboxing तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि उसका unboxing भी मैं इसी वीडियो में करूँगा कुछ देर बाद तो सबसे पहले इसके unboxing करते टाइम मिलेगा आपको एक screen guard मिलेगा उसके साथ साथ एक back cover भी मिलेगा जो कि side में रख देते हैं इसके बाद आपको मिल जाते है main unit जो है आपका Redmi 5 Plus मेरे पास है यहाँ पे black color matte black color जो है 64 GB वाला variant आप देख सकते हैं आपको कैसे 18-9 रिशी वाला screen आपको मिल जाएगा इसके साथ इसको रख देते है side में और check कर लेंगे अंदर box में और क्या कुछ आपको मिल जाएगा यह आपको manual मिल जाएगा लेकिन इसका कोई ज़रुरत आपको है नहीं आपको power adapter मिल जाएगा जिसका rating है 5V 2A और एक normal micro USB cable मिल जाएगा as usual कोई headphone, earphone कुछ नहीं मिलेगा और XM ejector tool भी आपको मिल जाएगा जिसका main highlight है इसका 18-9 display यह full 1 plus 5T जासा देखे रहा जैसे के आप लोग देख सकते हो एक side में आपको मिल जाएगा 12MP camera बैक की तरफ और front में मिल जाएगा 5MP camera और पीछे के तरफ एक fingerprint sensor उपर मिल जाएगा infrared emitter 3.5 mm jack और पूरा आप जो अगर full specs के बार में जानना चाहते हो तो यहाँ पर mention किया हुआ 4000 mAh बैटरी है जो काफी अच्छा है और android 7.1.2 out of the box आपको यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास रेड्मी 5 भी यहाँ पर है इसमें 3300 mAh बैटरी है और इसमें आपको एक HD display मिल जाता है और इसका screen size 5.7 inch उसका था 6 inch इसका है 5.7 inch यहाँ पर हम लोगे पास ही rose gold color में screen protector हम लोग हटा लेते हैं और इसके साथ साथ भी आपको screen guard एक ठो back cover और manual मिल जाते हैं पाउर ब्रीक वोसे हैं 5.2 ampere, Macro USB Cable, SIM ejector tool और as usual no earphone और headphone तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा mobile आपको मिल जाता है इसका जो capacitive touch button से वो कोई capacitive touch button है नहीं screen में embedded आपको मिल जाता है इसके नदर आपको MIUI 9 मिल जाता है लेकिन इसका RAM management उतना खास है नहीं फिर भी आपको future में जो update मिलेगा उसमें शायर यह issues जो है solve हो जाएगा पीछे की तरफ आपको मिल जाएगा MI की branding और side में SIM ejector tool और एक side में power button और volume up down buttons जैसे के आप लोग देख सकते हैं इसका पीछे का design पूरा Redmi Note 4 की तरह है लेकिन सामने जो है इन लोग ने कुछ कमाल दिखाया है तो अब बात कर लेते हैं इस phone को आप कैसे लोगी यह इंडिया वहाँ पे जाके अगर अब सर्च करोगे तो आपको यह नहीं मिलेगा तो मैं नीचे दो लिंक दे दूँगा Redmi 5 Plus के Redmi 5 के उनके सारे variant के बारे मैं description में बता दूँगा अब उन लिंक में जाके जो है directly इसको pre-order कर सकते हो और यह shipping स्टार्ट होगा इसका around 20 December से तो यह आपको को दे दूँगा अभी मेरे पास यह आचुका है तो आप देख सकते हो fingerprint sensor as usual Redmi Note 4 और Redmi 4 की तरह काफी fast है यह phone देखने में काफी हलका लग रहे है लेकिन जो है Redmi 5 Plus वो हलका सभारी है Redmi 5 थोड़ा कम भारी है Redmi 5 Plus के camera थोड़ा अच्छा मेरे को ज्यादा लगा उसका antenna bands भी अच् आपको जो speaker grill है वो मिल जाता है तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे like and share करना मत भूलिएगा मुझे support का बहुत जरूरत है और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा अगर आप subscribe करते हो तो मेरे को काफी अच्छ इस वीडियो hope you guys liked and enjoy इस वीडियो और एक चीज तो मैं आपको बताना भूली गया कि अगर आप इसे purchase करोगी gearbase से तो आपको कोई भी import tax नहीं लगेगा so comment कीजिए अगर आपको कोई problem हो so thanks for watching this video and आपको करन रएम सुन्ध लगट मैं जरत Minds App